दोस्तो टाइटैनिक के बारे में तो आप सबने सुना और पढ़ा होगा मैं फिलम की बात नहीं कर रहा हूँ बलकि उस असली टाइटैनिक जहाज की बात कर रहा हूँ जिस पर फिलम बनाई गई थी दुनिये के सबसे बड़ा जहाज की तोर पर विख्या टाइटैनिक को डूबे 108 साल हो चुके हैं लोगों को पता है कि उसका मलबा कहा है लेकिन आज तक उस मलबे को समुंदर से निकाला नहीं गया है क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों है? शायद नहीं तो चलिए आपको इसके बारे में विस्तार से बताते हैं दोस्तों इससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुच सके टाइटाइनिक 10 अपरेल 1912 को अपनी पहली यातरा पर ब्रिटेन के साउथ हैंटन बंदरगा से नियू यॉक के लिए निकला था लेकिन 14 अपरेल 1912 को उत्तर अटलैंटिक महासागर में एक हिमखंड से टकरा कर दो टुकडों में तूट गिया था और इसका महासागर में 3.8 किलो मेटर के गहराई में समाग गया था टाइटाइनिक हाथ से में करीब 1500 लोग मारे गए थे इसे उस समय की सबसे बड़ी समुदरी गटनाओं में से एक माना जाता था लगबग 70 साल तक इस जहाज का मलबा अंजुआ ही समुदर के अंदर पड़ा रहा था पहली बार सल 1985 में टाइटाइनिक के मलबे को खोज करता रोबर्ट बलाड और उनकी टीम ने खोजा था ये जहाज जहाँ पर डूबा था वहाँ बहुत अंधेरा है और समुदर की गहराई में तापमान एक डिगरी सेल्सियस तक पहुच जाता है अब इतनी गहराई में किसी इंसान का जाना और फी सुरक्षित वापिस लोट कर आना बहुत ही मुश्किल काम है ऐसे में जहाज का मलबा लाना तो बहुत दूर की बात है और वैसे भी वो जहाज इतना बड़ा और भारी था कि लगभग 4 किलोमेटर की गिराई में जाकर मलबा निकाल कर लाना लगभग नामुम्किन है बताया जाता है कि समुदर के अंदर अब टाइटैनिक का मलबा ज़्यादा समय तक टिक नहीं पाएगा क्योंकि वो तेजी से गल रहा है जानकारों की माने तो आने वाले 20-30 सालों में टाइटैनिक का मलबा पूरी तरह से गल जाएगा और समुदर के पानी में ही विलीन हो जाएगा दरसल समुदर में पाए जाने वाले बैक्टीरिया उसके लोवे के बने ढाचे को तेजी से कुतर रहे हैं जिसकी वज़ा से उसमें जंग लग रहा है BBC की एक रिपोर्ट के मुताबिक जंग पैदा करने वाले ये बैक्टीरिया हर रोज करीब 180 किलो मलबा खा रहे हैं यहीं वज़ा है कि वे ज्यानिक मानते हैं कि आप टाइटैनिक की उमर ज़्यादा नहीं बची है दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट सेक्षिन में ज़रूर बताईएगा अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और ऐसे ही इंटरेस्टिन वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें यह है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद